नमस्कार मित्रों, S.S.C. स्टेनोग्राफर स्टून में आप सभी का स्वागत है, प्रस्तुत है हिंदी आशलिप उच्छ गति अभ्यास खंड एक, डिक्टेशन नमबर एक, गति असी शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन शुरू होने में शेश हैं, एक मिनट तीस सेकंड तस सेकंड पाज सेकंड स्टार्ट सभापति महोदय मैं रक्षा मंत्रालय की मांगों का समर्थन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ फर्तमान घटनाओं से पता चलता है कि संसार का हर देश अपनी तुरक्षा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रयत्न कर रहा है इस द्रश्ट से अन्य देशों की तरह हमारे देश में भी रक्षा मंत्रालय का महत्व है मुझे इस बात की खुशी है कि जहां अन्य मंत्रालयों की उनके पिछले साल के कामों के बारे में काफी आलोजना हुई है वहां इस मंत्रालय की कम आलोजना हुई है इससे पता चलता है कि इस मंत्रालय ने पिछले साल अच्छा काम किया है मोटे तोर पर किसी भी देश की सुरक्षा नेति का लक्ष यह होता है कि दूसरे देशों खास तोर से पडोसी देशों के साथ मित्रता के संबंध इस्थापित हों और हम एक दूसरे के मामलों में हस्तक्षेप न करें लेकिन उसके साथ यह भी जरूरी होता है कि हम अपने देश की सीमाओं और अखंडता की रक्षा करें इसलिए हमारे देश का यह करतव हो जाता है कि हम अपने पडोसियों के कारियों पर पूरी नजर रखें क्योंकि आज तक हमारे देश पर जो संकट आये वे हमारे पडोसियों से आये हैं 1965 में पाकिस्तान के साथ जो लड़ाई हुई और उसके बाद ताशकंद में जो समझोता हुआ वह सिर्फ कागज पर ही रहा पाकिस्तान ने उस पर कोई अमल नहीं किया इस द्रश्ट से बहुत चरूरी है कि हम अपने देश की सुरक्षा की हर तरह से व्यवस्था करें हमारा उदेश दूसरों पर आक्रमन करना नहीं है लेकिन यदि हम पर कोई आक्रमन करें तो हम में इतनी शक्ति अवश्य होनी चाहिए कि हम उसका डट कर सामना कर सकें आप जानते हैं कि पिछले दिनों पाकिस्तान को अमरीका और चीन से काफी मदद मिली है रक्षा मंत्राले की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि पिछले साल अमरीका ने पाकिस्तान को 1500 करोड रुपे की फोजी सहायता दी है आज जहां हम फोजी सामान के लिए अपने कारखानों की मदद से अपनी शक्त बढ़ाने का प्रयत्न कर रहे हैं वहां पाकिस्तान संसार के सब देशों से फोजी सामान खरीद रहा है अपनी नीत के कारण वह सब देशों से लाब उठा रहा है मेरा सुझाव है कि हमको भी अपनी शक्त बढ़ाने के लिए संसार के अन्य देशों से अधिक से अधिक फोजी सामान खरीदना चाहिए आज तिबबत की सीमा पर चीन की डेढ़ लाग फोज खड़ी है स्टॉप दोस्तों अगर आपको यह डिक्टेशन पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने सुझाओं को कमेंट में दें नए डिक्टेशन पाने के लिए हमारी चैनल स्सी स्टेनोग्राफर्स जोन को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद